गोलसन ग्रोबर जी हमारे बीच कुछी शनू में आने वाले हैं और जोरदार आ गये हैं हमारे बीच दोने लोले गोलसन ग्रोबर गोलसन सर का सौगत कीजिए सूपर आक्टिंग के जबरतस्त आक्टर जिन्होंने ना जाने कितने किरदारों को अमर कर दिया पुर्णिया की धर्ती पे सर आपका सौगत है फिल्मों में तो ये बैड मैन कहते हैं लेकिन असल जिन्दगी में ये गोड मैन है जेंटिल मैन है और सूपर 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 मैन है तो जोरदार तालिया दोने वाले कुल्चाण ग्रोबर के लिए अरे ताली की आवास देए कमो पुनिया वासियों को कुछ कहना चाहे तो आप जरू कहें नमस्कार पुनिया में आके दिल गार्डन गार्डन हो गया हम तो पहले ही कहते हैं कि सप्णा संकर बिहारी को तो तेरे साथ गाना गाना है जिन्दगी का मजा तो खटे में है के सरिया ये तो फेल हो गया तो पास कर देते हैं इसे प्रे मित्रो विद्यार्थियों विद्यार्थियों खास्तोर पर आपके लिए आये हम सभी लोग आप सबके आप सबको सम्मान देने के लिए आप सबको जो आपने तरक्की की है प्रॉग्रिस की है उसको अप्रिशियेट करने के लिए आये हैं क्योंकि हम सभी की जिन्दगी में विद्या का बहुत महस्तो है जब मैं बात करूँ सिर्फ ताली बजाना है बात नहीं कोई कर सकता सब प्रोग्राम कैंचल फिनिश सुबा तक बोल रहा हूं मैं यहां पर और आप भी विद्या के महत्तों के समझेए पर इसलिए ओए जिंगे बन अध़र जाए तरह करीब से आपको मैं आप सबी विद्यार्थियों को ये बता देना चाहता हूं कि किस प्रकार से विद्या से पूरा जीवन बदल सकता है मैं शिरिराम कॉलेज अफ कॉमर से एमकॉम की है मैंने शिरिराम कॉलेज जो एशिया का नंबर वन कॉलेज है जहां पर सौ प्रतीश से नीचे अगर नंबर है तो एडमिशन नहीं मिलता लेकिन मैंने शुरुआ की एक हम्बल आम स्कूल में जहां पर इंग्लिश भी हिंदी में पढ़ाई जाती थी क्योंकि हिंदी माध्यम से पढ़े से तो इंग्लिश समझ में नहीं आती थी तो टीचर को ट्रांसलेंट करना पढ़ता था लेकिन जब परिवार के कहने से स्वर्गिय पिताजी के कहने से ये द्रणक बना लिया ये तै कर लिया कि विद्या पढ़ाई इस पर पूरा ध्यान देंगे इस से हमारा भविश्य बन सकता है जो आज आपके सामने खड़े हैं बना उस विद्या की वज़े से बना मैं आपको यकीन दिलाता हूँ जवाब इस पढ़ाई से निकलकर असल दुनिया में जाएंगे तो जो यहां पर आपने डिरेक्ली इंडिरेक्ली सब कॉंशिसली सीखा है वो आपके काम आएगा है माता पिता के बड़ों के वो शब्त काम आएँगे जो वो खहते हैं आप से कि बच्चे पढ़ाई, विद्धया, concentrate This is your golden time, trust me this is your golden time to build your foundation this is your best time to acquire all those qualities that will help you in future मैं आपके सामने उधारन उशका मैंने बहुत ही financial difficult circumstances में पढ़ाई की पढ़ाई करनी हैं पढ़ाई सब समस्याओं से हमें छुटकारा दिलाएगी ऐसे हमारे पूजी ने स्वर्गे पिताजी ने हमसे कहा उनकी बात हमको समझ में ने आई के ऐसा कैसे पढ़ाई से जादू हो जाएगा हमको तो बहतर खाना चाहिए बहतर रहने की जिन्दगी चाहिए आगे इतना competition है उससे कैसे लड़ेंगे जब पढ़ाई करके मैं successful successful होने लगा तो पिताजी की बात हमेशा कान में कूंचती रहती है तो मैं आपको ऐसे ही किताबों में किस से पढ़ा हूए नहीं सुना रहा हूँ अपनी कहानी सुना रहा हूँ that you the students must must use this opportunity to make a strong foundation and you the parents teachers, faculties all of you must encourage them to make this their best period, golden period आज देखिये उसी पढ़ाई की वज़े से मैं Shiraam College of Commerce से पढ़ने के बाद वहाँ पर मुंबई में फिल्मों में काम करने के लिए गया जबकि Commerce और Art दोनों अलग अलग है मैं अभी दस दिन पहले अपने College में कई बरसों से उनके आमंतरन्त में इस स्विकार नहीं कर सका दस दिन पहले मैं ऐसे ही टेड टॉक करने गया था पूरा College का Hall श्राम College का Hall खचाखच भरा हुआ था यह सुनने के लिए किस प्रकार से आपने पढ़ाई Commerce की की आपको Success आर्ट में जाकर मिली फिर भी आप पढ़ाई को इतना महत्व देते हैं क्योंकि बुद्धी अलग सोचने की शक्ती कुछ अलग करने की शक्ती वो पढ़ाई से ही आई वो वहीं से आई तो धैफोर once again not over emphasizing and sort of boring you I'm telling you education giving more attention to education is your best chance today to stand fight and win and get success in this world उपर सुन रहो ना बच्चे क्या बात हाथ हिलाओ जरा सुन रहो ना बात को ये सत्ते है भाई ये fact है मैंने इसी विद्ध्या के जरिये जब मैं बॉलिवुड की फिल्मों में बहुत successful हो गया यहां की फिल्मों में मैं stardom मिल गई इससे पहले के दूसरे उसी stardom में जूज रहे थे लड़ रहे थे मैं हॉलिवुड की फिल्मों में काम करने चला गया पहला भारतिये सिनेमा कमर्शल सिनेमा का कलाकार हूँ जिसने बॉलिवुड टु हॉलिवुड टु हॉलिवुड किया क्या बात है जोड़ टाल्या होनी चाहिए इतनी खूबसूरत बात सर्मारे साथ कर रहे है उससे पहले जिन कलाकारों ने हॉलिवुड की फिल्मों में काम किया वो देश शोड़कर या दूसरे देश सर्थ वही जाकर रहते थे वो वहां के रहने वाले बन गए और वही पर उनों ने काम करना शुरू किया ने कहा कि मैं अपनी कंट्री में अपनी फिल्मों में काम करूं गा पर मैं आया हूं आपकी फिल्मों में बी काम करने और उसके बाद वापस लट जाऊओंगा ऐसा उससे पहले कभी हुआ नहीं था ये बात उनको बरदाश में नहीं थी उन्होंने यहां तक कहा कि If you wanna work in Hollywood You have to live here You have to be available to us For auditions For meetings Or costume trials Meeting our director and everybody मैंने कहा कि मैं भारतिय सेरेमा भारतिय फिल्मों में काम करता हूँ वहां का स्टार हूँ, वहां का बड़ा एक्टर हूँ नामी एक्टर हूँ मैं आपको अपना वो काम दिखाने को तैयार हूँ मुझे एक बाद और बताईए कि French actor Jean Reno France से आकर Hollywood की फिल्म में काम करके वापस चला जाता है British actor Hugh Grant British filmों में काम करता है आपकी फिल्म में काम करके चला जाता है Italian actor Australian actor Nicole Kidman Spanish actor Harvey Baden अलग-अलग countries के stars हैं यह अलग-अलग countries के actors हैं यह आपकी फिल्मों में काम करते हैं चले जाते हैं तो हम भारतियों के लिए अलग rule क्यों हूँ के लिए लूग आपकी यह जाए लिए दिए लिए आए अजए नहीं मैंने दीरे दीरे परस्यू करके जरूरत हमारी थी उन्हें समझाया रिजाया बात उनको समझ में आई आज मैंने बिट्वीन बॉल्यवड और हॉल्यवड एक मिट्टी का रास्ता मटबाद बनाया और आज मुझे फखर है That road is being cemented and followed by wonderful colleagues like Priyanka Chopra, later Rufan Khan, अमितादाच्चन, अनुपम खेर, दीपिका पड़कोन और बहुत सारे कलाकाइब लेकिन सबसे पहले मैं गया मैंने शुरू किया था दालिया आइडिया कहां से आया सोच कहां से हुई पढ़ाई से मैं पढ़ा लिखा था पढ़ कर गया था कि जो मेरा आर्ट है, जो मेरा क्राफ्ट है इसको expand करना चाहिए next level पर लेकर जाना चाहिए इसलिए यह आइडिया आया, thought आया तो एक बार फिर से बच्चो, सुन रहे होना भाई और जोर से बोलो wonderful यह golden time है इसमें अध्यापक कि स्टाइल से पढ़ा रहे है क्लास जल्दी शुरू हो रहे है लेट शुरू हो रहे है उन सब चीजों में अपने mind को मत जुजाओ और इस बात से मत घबराओ के दूसरे किसी के पास आप से ज्यादा है उससे फर्क नहीं पड़ता हमारे पास तो कुछ भी नहीं था खाने को नहीं था एक युनिफॉर्म थी वो ही धो, वो ही पहनो वो ही धो, वो ही पहनो लेकिन दिमाग से घबराए नहीं हम हमने आज खाना देखकर ही होता है नो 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 आई डाइट फूट मैं इतना ही खाता हूं मेरा पेट नहीं निकल आए खाना खाने का मन नहीं होता अलाउड नहीं है ये सब कहसे पॉसिबल हुआ पढ़ाए ज़िद्या से पढ़ाए ज़िद्या से और मैं आपको भाशन इस तरह का नहीं देना चाहता हूं पर फिर दुबारों से कहना चाहता हूं ना घबराईए अपने एकनोमिकल सिर्कम्स्टैंस से हम से के भई हमारे पास ये नहीं है कोई फरक ने पढ़ता आप ध्यान दें पढ़ाई पर आप ध्यान दें सीखने पर आप ध्यान दें कि मुझे इन हालाद को बेहतर करना है उनली विद एड्यूकेशन जो आपके सामने उधारन खड़ा और भी बहुत सारे लोग है विशिंग आपके सामने उधारन खड़ा थैंक यू यू पीएसी एक्जामनेशन में यहां के एक बच्चे ने 41st of rank लाया है एक तालिसमा rank लाया है सर सुभम ने तो ये बहुत ब्रेट जवर्दस्ट स्कूल है सर और ऐसे ही कुछ ऐसे होनहार है यहां पर बच्चे जिनको हम चाहेंगे आपके हाथों द्वारा उन्हें संभाद लेए सर मैं चाहता हूँ कि आप यहां पर बैठे हैं और हमारे कारिकरम कुछ हो रहे हैं सर उसको भी थोड़ा इंचोई पानता तो मैं स्कूल में मास्टर की भी नहीं था नहीं सर मैं आपका फ्रान हूँ यह प्रफुल जी जो है यह रिंग मास्टर की तरा कुछ केम के लिए सर एक जाते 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 दोश कार मैं आता हूँ जी थोड़ी धेर में बैड मैड खाक सार को केकड़ा कहते हैं मैं सर का यह डायलोग हम सभी की जबाद पर रही है तालिया गुलसेंग ग्लोबर साब के लिए